आज हम रिव्यू करने हैं जावा 42 बॉबर और सारी डिटेल्स में इसकी बात करेंगे और प्राइस बताएंगे और कहते प्रीचर्स आपको जो है इस वाली वाय को देखने मिलते हैं वो सब चीजें जो है इसमें आज डिसकस करेंगे उससे पहले आपको एक सब्सक्राइब कि यह उसके से आप सकते हैं और आप सिटी राइड थरीके से दुरुर्स आज जादा है बद हैं इसकी सीट की वह तने जादा नहीं है वाकि की जो डूरीटीघा सोती है जिस तरीकी जो इसका जो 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 इसका से ही लिए बाद होती है उने मैं सी टाइट नहीं जैसें देर्क जाती है संपाल कर एक तो वहां एक टाइडा के जिए जाती है ऑख तो सभन टीजिए सप्पिकश सकते कर दो कि यंजनिय बात कर दो अगिए कर्वेट की बात करें तो 185 कीजी कर्वेट आपको जो है समें मिलता है 6-speed manual transmission के साथ ही आती है 30bhp की बावर मिलती है 32.74 Nm का टॉर्क आपको इसमें देखने को मिलता है वील बेस की बात करेंगे तो आपको 1480 mm का यहां पर वील बेस देखने को मिलता है सीट हाइड की बात करेंगे तो 750 mm जो है सीट हाइड आपको यहां पर देखने को मिल जाती है इस तरीकी का देखने को मिलता है वर्टिकल पोजिशनिंग इंजिन आपको इसमें दिये जा लागा हम यहां बात करें तो कंपनी क्लिम कर दी 30 kmpl का माईलेज जो है यह बाइक आपको निकाल के देगे अब इसके फ्रेंट बात कर लेते हैं तो फ्रेंट में आपको जो है कुछ इस तरीकी का सेट एट डिफ नोल जाता है तो यहां पर आपको प्रोइड किया जा रहे हैं इसके लावा यहां पर टर्न सिंग्डल्स की बात करें तो यहां पर आपको आपको अनकर के दिखा जाते हैं आपको इग्शन स्विच मिल जाता है लिखविड कुलिंग का सिस्टम मिल जाता है रेडीयटर दिया गया है और यहां से आप हैंडल को लौग कर सकते हैं तो इख चूट ऑन करते हैं इसका शिच्टम आपको दिया गया है सेय्ट्रब भी है उस अक बिलेक पेटल आ गया यह आपके आगई, इंजिन की प्लेसिंग आगई, फ्यूल टैंक पे आपको यहां पर जावा की बेजिंग मिल जाती है, 13.2 लिटर की फ्यूल टैंक एपसिट यहां पर देखने मिलती है, सिंगर सेटिंग उप्शन है, लेकिन आप चाहे हैं, तो पिलियन के लिए भी सीट है, वो आप इंस्टॉल करवा सकते हैं, आफ्टर मार्केट आपको जो है, सीट अविलिबल दी गई है, और डूल इसमें आपको डूल चैनल एबिएस देखने को मिलता है, रियर की बात करने आपको आपको एसमें 140 x 70 जिसका टायरस में आपको लिए गया है, और एक फीचर जो हैं मुझे ऑफी अचा लगा, यहाँ पर मूशली बैक्स में कया आपको यहाँ तो यहां पर यहाँ पर यूस्बी का फीचर तुजिया रहा है, यहाँ पर यहाँ यहाँ चुज़ तक दी गहीं यह जो है काफी सभी चलिया गया है उसके लावा डिज्टल फुली डिज्टल मीटर राउंड शेप में आपको देखने को मिलता है नीट्रल और यह जो है विएस की इंडिकेटर आप देख सकते हैं कि यहःँ यहां पर आप यहां पर हो मिल जाती है यहां पर आप यह पोसीींट आपको ब कसमें देखने को मिल जाता है कि लाच साईट्य में आपक करने तो वह पास का स्विछ दिया गया है है यहां से आप मोर अपक्रशविटर का अब टन दिया घया है और होन आंका तन underside मै आपको डीडिट पे ही जो है रिफ्लेक्टर पी देखने को मिल जाते हैं अग्वाइज की बात करें तो दो लाग साथ हजार रुपए जो है कि च्छिना मोटर समैनपुरी आगर रोड जो है यहां पर आपको दो लाग साथ हजार रुपए की यह बाइक जो है ऑन रूड मिल जाएगा और एक बार इसका एक्जोस्ट नूट आपको जो है सुना देते हैं कि किस तरीके का है कि अग्वाइब कर दो कि यह था हमारा जावा पेरा कर रिव्यूव आपको जो है पसंद आए होगी और अगर आप फिजिकली इस बाइक को दिखने चाहते तो आप जो है सुरूम पर जुरूर विजिट कर सकते हैं बाकी आपको फिर से यहाद दिला देते हैं शोरूम के डिटेल्स की डिटेल्स वह सबको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल अब कर सकते हैं और बाकी आपके इस बाइक या कार करी भी लिखने चाहते हैं आप कमेंट सेक्शन भी बता सकते हैं मिल दिफिट नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जैए जैए जैए